नमस्ते दोस्तों, ये टाटा पंच का प्योर मॉडल, जिसे बेस मॉडल कहते हैं। कार का फ्रंट लुक, आपको कार में कोई भी फॉग लैम्प देखने को नहीं मिलेंगे क्योंकि ये बेस मॉडल है। कार का लोगो, हेडलाइट, इसके ऊपर आपको इंडिकेटर देखने को मिलेगा। कोई भी आपको एलईडी लाइट नहीं मिलेगी। आपको इसमें सी एट के एक सौ पचासी सत्तर आर पंद्रह के टायर मिलते हैं जो काफ़ी बड़े हैं। आपको ओ आर बी एम पे ही इंडिकेटर मिलता है। O R B M black colour, handle भी इसके ब्लैक कलर के मिलते हैं। कार देखने में बहुत ही सुंदर लग रही है। आपको इसमें फ्रंट दो पावर विंडो मिल जाती हैं और आपको पिछली विंडो मैनुअल मिलती है। ये इस समय टाटा मोटर्स ग्रोवर्स चंदौसी में खड़ी हुई है। एक बार कार का हम बोनेट देखते हैं। कार का बोनेट बहुत ही भारी है, इसका बहुत ही हैवी वेट है, बिल्कुल लोहा लाट गाड़ी है ये। जो अपने बॉडी बिल्डर भाई हैं, इसका बोनेट ऊपर नीचे करें उससे बॉडी भी बनेगी। कार का इंजन थ्री सिलेंडर इंजन है जो बहुत अच्छी पावर जनरेट करता है। कार में A B S, A B D आपको बेस मॉडल से मिल जाएंगी। एक बार आप कार का इंजन देखिए, कार बहुत अच्छी है। अगर आप एक बार स्विफ्ट या आई ट्वेंटी लेना चाहते हैं तो एक बार आप पंच की तरफ भी जा सक-, सकते हैं। को ड्राइवर साइड स्पेस सीट मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट की हुई है, फिर भी मुझे बहुत अच्छा इसमें लेग रूम मिल रहा है। मेरी हाइट पाँच फुट नौ इंच है। आइए पिछला स्पेस चेक करते हैं। कार देखने में बहुत प्यारी है, इंटीरियर बहुत अच्छा है इसका। कार की अगली सीट मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट की हुई है, फिर भी कार में मुझे बहुत अच्छा लेग रूम मिल रहा है। छः फुट का आदमी बहुत आसानी से इसमें आ सकता है। कार काफ़ी चौड़ी भी है, तीन लोग बहुत आसानी से इसके अंदर आ जाएंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। पिछली सीट से डैशबोर्ड का नज़ारा, डैशबोर्ड देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है। आपको इसमें दो कप होल्डर भी मिल जाते हैं, फ्रंट दो एयरबैग मिलते हैं। कार का बूट स्पेस, स्टपनी टायर आपको एक पचासी सत्तर आर पंद्रह का ही मिलेगा। कार में आपको स्टील व्हील मिलते हैं, आपको कोई भी अलाव व्हील नहीं मिलेंगे क्योंकि कार बेस मॉडल है। पीछे आपको पंच की क्लैडिंग मिल जाएगी, टाटा का लोगो देखने में कार बहुत अच्छी लग रही है पीछे से। ड्राइवर साइड आ चुका हूँ मैं, आप एक बार देखिए, देखने में ऐसा लगेगा कि एसी जो है ऑटोमेटिक है, पर ये ऑटोमेटिक नहीं है, बिल्कुल दे रखी ऑटोमेटिक की तरह है। टाटा ने ये बहुत अच्छा काम किया है। Five speed manual gear box, dashboard, meter, indicator, headlight, दो पावर विंडो। आपको कोई भी इसमें स्पीकर या म्यूजिक सिस्टम का ऑप्शन नहीं मिलता है। रूफ लाइट, आपको कोई भी इसमें मिरर देखने को नहीं मिलेगा। कार देखने में तो बहुत अच्छी है। पावर सॉकेट, ग्लव बॉक्स ना ही छोटा है ना ही बड़ा है, फिर भी स्पेस इसमें बहुत अच्छा है। कार के डोर हैं, काफ़ी हैवी डोर हैं कार के। ब्लैक और वाइट का कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा। ब्लैक कलर की बेस मॉडल से ही आपको गाड़ी पे क्लियर। कार में पावर स्टीयरिंग, पावर ब्रेक, तीन सौ छियासठ लीटर का बूट स्पेस, सैंतीस लीटर का fuel tank capacity, body type SUV, eighty six B H P, एक सौ तेरह एन एम का टॉर्क, तैंतीस सौ आर पी एम पर मिल जाता है। कार का on road price सात लाख दो हज़ार दो सौ अड़तीस रुपये विद सत्रह हज़ार accessories kit on road Moradabad और संभल डिस्ट्रिक्ट में आपको मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।